Hello guys welcome back to my channel this is Shraddha Puri और आज मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ क्योंकि जो मैंने लास्ट वीक वीडियो डाला था उसके ऊपर मेरे वन के व्यूज़ कंप्लीट हो चुके हैं और एक छोटू से यूट्यूबर के लिए जो कि रेगुलरली वीडियोस भी नहीं डालता है, ये बहुत बड़ी बात है। और मेरी जुना बाज़ार के वीडियो को भी बहुत सारे अच्छे खासे 17.5 के व्यूज़ आए मतलब भाई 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 देख लो अब क्या बड़ी बात हो गई मेरे लिए। और मैंने फिर सोचा कि यार अगर मैं रेगुलर डालूँगी तो और अच्छा रिस्पांस दोगे आप लोग तो इसीलिए ये जो मेरा थोड़ा सा पुराना वीडियो है जो मैंने जुलाई में किया था लेकिन उसको मैंने पोस्ट नहीं किया था, शूट करके रखा था और फिर मैं थोड़ी सी हेल्दी भी फील नहीं कर रही थी, मैं बीच में बहुत बीमार थी तो नहीं कर पाई, लेकिन अब मैंने सोचा अब कुछ डालना तो पड़ेगा तो मैंने सोचा यही वीडियो मैं डाल देती हूँ। तो this video is all about Tamhini Ghat. I am sure अगर आप पूना मुंबई के पास रहे तो यहाँ पे गए होंगे और ये देखो मेरे हस्बैंड गाड़ी चला रहे और तब वो नए नए गाड़ी ली थी हमने और वो इतने एक्साइटेड हो रहे थे कि देखो यार मैं घाट में गाड़ी चला रहा हूँ, देखो रास्ता कैसा है, सामने पूरा ये फॉग हो गया है, फिर भी मैं चला रहा हूँ, वो मुझे दिखा रहे और बोल रहे मुझे भी शूट कर, मुझे भी शूट कर। <laughs> तो मैंने उनको लिया है और यहाँ पर फिर मैंने रास्ता लिया है। देखो यार पूरा ऐसे फॉग जमा हो गया था, इतना सुंदर यार गाइस देखो। मतलब यहाँ पर आप जब अगर जाना ट्राई करते हो, अगर जाना चाहते हो तो डेफिनेटली बारिश के स्टार्टिंग डेज़ में जाओ क्योंकि आपको वो टाइम बेस्ट होता है। लेकिन हाँ डेफिनेटली आपको वहाँ पर रश भी बहुत ज़्यादा मिलेगी और आप खुद ड्राइव करके जाने वाले हो तो प्लीज़ ये बात ध्यान रखिएगा कि वहाँ पर इतना ज़्यादा फॉग होने वाला है कि आपको रास्ता ऑलमोस्ट दिखेगा नहीं और जितना रास्ता दिखेगा उसमें अगर सामने वाला आ रहा होगा और उसने अगर अपनी लाइट ऑन नहीं रखी है तो वो आपको बिल्कुल नहीं दिखेगा और आपको भी अपनी लाइट्स ऑन करके चलना पड़ेगा, पार्किंग लाइट्स को भी ऑन रखना पड़ेगा, तभी जाके आप बच के वहाँ तक जा पाओगे, वरना इतना ज़्यादा फॉग होता है कि you can't imagine. और बहुत सुंदर है, जित जितने लोग गए हैं वो डेफिनेटली बता सकते हैं कि वहाँ पर कितना सुंदर एटमॉस्फेयर।
बट आपको बारिश के स्टार्टिंग दिनों में ही जाना पड़ेगा। और यहाँ पर देखो मैं बोल रही हूँ मेरे दोस्तों को कि यार कुछ हाय तो बोल दो। She is my friend Ankita और उनके हस्बैंड है शुभम, और दोनों को मैं बोल रही हूँ कि यार कम से कम हाय तो बोल दो, मैं वीडियो में डाल दूँ कि हाँ मैं हम दोनों अकेले नहीं गए थे, आप लोग भी हमारे साथ थे। एक्चुअली ये ट्रिप जो थी हमने वो कपल कपल में प्लान की थी, मतलब हम चार लोग गए थे और इसलिए चार लोग गए थे क्योंकि यार दोनों तो घूमते ही रहते हैं हम लोग, तो अगर कोई और साथ में होता है तो ज़्यादा मज़ा आता है। और वो मेरी एक बहुत अच्छी फ्रेंड है, बहुत ज़्यादा वाइब होती है उसके साथ मेरी, तो मैंने बोला तुझे आना ही पड़ेगा और वो भी बहुत घूमने में इंटरेस्टेड होती है, तो उसने बोला चलो चलते हैं, तो हम लोग चले गए।
और यहाँ पर देखो मैं पूरा वाइब ले रही हूँ, पूरा मतलब मज़े मज़े से ऐसे एंजॉय कर रही हूँ कि है ये ठंडी हवाएँ, ये हँसी वादियाँ, ग्रीनरी पूरी, यहाँ पे वाटरफॉल्स दिख रहे हैं और सब कुछ। ये देखो कितना सुंदर व्यू है यहाँ का। मतलब आपको ना पूरे जितना भी आप रूट जा रहे हो ना, हर जगह पे आपको वाटरफॉल्स, फॉग, ग्रीनरी, बारिश, मतलब नेचर का जो बेस्ट हो सकता है ना वो वहाँ पे आपको देखने मिल जाएगा। महाबलेश्वर में भी आपको वैसे व्यूज़ नहीं मिलेंगे शायद, मतलब ऑन रोड जितने यहाँ पे मिलेंगे। और सबसे अच्छी बात ये है ना यहाँ पे कि आप बस गाड़ी में बैठ के ये सारे जो वाटरफॉल्स है उनको एंजॉय कर सकते हो। यहाँ पर देखो मैं कैसे एंजॉय कर रही हूँ, मतलब इतना अच्छा ऐसे ठंडी ठंडी हवा लग रही थी। और वहाँ पर ना जब ये टाइम जब मैं शूट कर रही थी, हल्का हल्का बारिश आ रहा था, तो ऐसे बूंदे मुंह को छू के जा रहे थे, ऐसा लग रहा था है जन्नत मिल गई वही मेरे को तो। <laughs> और एक्चुअली मैं लातूर से हूँ, मतलब मेरा जन्म लातूर का है और वहाँ पर आप सबको ही पता है कि बारिश बहुत कम होती है। मतलब अब कुछ सालों से तो अच्छी खासी हो रही है, लेकिन पीछे बिल्कुल नहीं होती थी। इवन हम लोगों ने ट्रेन से पानी मंगाया था, इसके लिए लातूर सिटी बहुत फेमस है। और यहाँ पर जितने भी लोग मेरा वीडियो देख रहे हैं उन सबसे हाथ जोड़ के मैं माफ़ी मांगना चाहती हूँ कि मैं इतना बेसुरा गा रही हूँ और आप लोगों को सुनना पड़ा। और पीछे आप मेरे हस्बैंड को नाचते हुए देख सकते हो, इट्स टू फनी। और ये देखिए यार, ये जो थे ना मतलब वाटरफॉल्स, और फिर देखो ये देखो टर्न, ऐसे टर्न्स आ रहे थे और पूरा ऐसा लग रहा था कि नीचे पूरा मतलब ऐसे बादल है, ऐसे लग ही नहीं रहा था कि फॉग है। और देखो और एक वाटरफॉल, मतलब आपको ना हर आधे किलोमीटर में वहाँ पे वाटरफॉल्स देखने को मिलेंगे और बहुत ही बड़े बड़े सुंदर। लेकिन वहाँ का प्रॉब्लम एक ही था कि यार हर जगह पे हम लोगों को भीड़ मिल रही थी, तो हम रुक नहीं रहे थे। हम देख रहे थे कि चलो थोड़ा और आगे जाते हैं और थोड़ा और आगे जाते हैं जहाँ पर कम भीड़ होगी। तो ऐसे करते करते हमने बहुत सारे वाटरफॉल्स को मिस कर दिया था, लेकिन फिर भी बहुत मज़ा आ रहा था क्योंकि मतलब ये जो रास्ता है ना यही आपको मज़ा दे देता है, क्योंकि इतना मतलब पूरा आप लोगों को ना ऐसे जन्नत दिख जाएगी। मतलब कश्मीर नहीं जाना चाहते हो ताम्हिणी घाट चले जाओ, <laughs> बस कंडीशन इतनी है कि जून जुलाई के महीने में जाना है आपको, तभी ये मज़ा आएगा, वरना इतना मज़ा नहीं आएगा आप लोगों को। और फिर यहाँ पर मैं इतरा के बैठी हुई ये वीडियो बना रही हूँ, खुद का पता नहीं किस खुशी में बना रही हूँ ये।
और बस हम वहाँ पर बस पाँच दस मिनट के लिए रुके थे, कुछ थोड़ा सा हम लोग साथ में लेके गए थे वेफर्स वगैरह, वो हम लोगों ने वहाँ पर रुक के ऐसे पूरा व्यू देखते हुए, फ़ोटो खींचते हुए खा लिए। और फिर हम थोड़ा आगे आगे और एक बड़ा सा वाटरफॉल लगा, लेकिन वहाँ पर भी बहुत सारे लोग थे। तो हमने सोचा यहाँ पे हम क्या ही फ़ोटो खींच पाएँगे और क्या ही एंजॉय कर पाएँगे, तो हमने उसको भी जाने दिया और हम और आगे चले गए। हमको ऐसा लग रहा था आगे जाते जाते कहीं हम लोग बादलों में ना चले जाए, इतना हम आगे जा रहे थे, ऐसा लग रहा था सामने देख के बस बादल ही आने बाकी है, क्योंकि इतना फॉग था ना, तो ऐसा लग रहा था। और फिर फिर हम थोड़ी देर के लिए रुके और फिर मैं स्टाइल मारना यहाँ पर स्टार्ट कर देती हूँ। ये देखो, ये गाड़ी को मैं जो फ्लॉन्ट कर रही हूँ ना, मतलब कतई ये गरीबी वाली हरकतें हैं मेरी। <laughs> प्लीज़ आप लोग इसको इग्नोर कर दीजिए। मैं खुद अपने आप को सीरियसली नहीं लेते तो आप लोगों को तो बिल्कुल ही लेने की ज़रूरत नहीं है। ऐसे हरकतों को मेरे इग्नोर कर दीजिएगा। और यहाँ से अंदर जाने के बाद हमको पता चला एक वाटरफॉल है जिसको बाहुबली बोला जाता है। हम सोच रहे थे बाहुबली क्यों बोलते होंगे यार, लेकिन वहाँ पर पहुँचने के बाद मुझे पता चला कि क्यों उसको बाहुबली बोला जाता है, क्योंकि वो सबसे बड़ा वाटरफॉल था। मतलब उससे भी बड़े बहुत सारे थे, लेकिन ऐसा वाटरफॉल जहाँ पर आप रीच कर सकते हो, जहाँ पर आप जा सकते हो, उनमें से एक वो वाटरफॉल था। आगे मैंने वो क्लिप डाला है, आप देखिए और आपको अंदाज़ा आ जाएगा कि कितना बड़ा वाटरफॉल था वो। लुक एट this भाई साहब। और पता है वहाँ पे ना मुझे एक ऐसी जगह मिल ही गई जहाँ पर मुझे चढ़ के जाना पड़ा, लेकिन मैं यहाँ पे वीडियो में अकेली हूँ। ये देखो, ये देखो, शाहरुख खान बने जा रही हूँ कहीं पे, तो कहीं पे मैं कटरीना बने जा रही हूँ। और ऐसे ना रास्ते में ना नदी जैसा भी पानी बह रहा था, तो बहुत अच्छा लग रहा था। और ये है वो वाटरफॉल जहाँ पर हमको भीड़ थोड़ी कम मिली, तो हम लोग यहाँ पे रुके। और ये देखो मेरे हस्बैंड मुझे लिए बिना ही अकेले ही भागे जा रहे, बोल रहे मेरी फ़ोटो खींच, ऐसे खींच वैसे खींच, जैसे कि मैं फोटोग्राफर हूँ इनका पर्सनल। और ये देखो ये सुंदर सा कपल कैसे हाथ पकड़ के जा रहा है। और ये देखो मेरा ये जो गवार पति है ना, ये इतनी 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 गालियाँ खाई है बाद में कि ज़िंदगी भर ये बात <laughs> वो दोबारा नहीं करेगा। वैसे वो अच्छा भी है, लेकिन यहाँ पे बहुत बुरा किया था, मेरे को रोना ही आ गया कि वो अकेला चला गया। और ये देखो ये कैसे मेरे दोस्त और उसके हस्बैंड ऐसे हाथ में हाथ डाल के ब्यूटीफुल से कपल जैसे जा रहे हैं। और यहाँ पे पता है बंदर भी थे, और इतने इतने से बंदर के बच्चे भी थे। आप लोग कुछ भी फेंकते हो ना वो पकड़ देते हैं ऐसे कैच वैच और लेके जाके खाते बैठे थे, बहुत अच्छा लग रहा था। तो हम लोगों ने ना वहाँ पे स्वीट कॉर्न लिया था, तो मैंने भी वो खाने के बाद उसको ना ऐसे फेंक के दिया थोड़ा सा, तो वो लोग ना पता है एक बंदर ने उसको सीधा हाथ में कैच करके वो लेके गया और खाते बैठा था। वो मैं वीडियो में कैप्चर नहीं कर पाई, but that was the one of the best memory जो मैं कभी नहीं भूलूंगी। ये Tamini ghat की मेमोरी है मेरी और लाइफ टाइम मेरे साथ रहेगी। फिर उसके बाद हम लोग वहाँ से निकले, बीच में हम लोगों ने रुक के थोड़ा सा चेंज वेंज कर लिया था। और फिर हम लोग और एक जगह पे रुके थे और वहाँ पर रुकने के बाद हमको अंदर चलते हुए जाना था। और ये देखो यहाँ पर मैं कितना स्ट्रगल करते हुए जा रही हूँ और ऑलमोस्ट हम मतलब पूरा भीग गए थे। हमने जो चेंज किए थे ना कपड़े वो भी पूरी तरीके से हमारे भीग चुके थे और पूरे ऐसे ठंड लग रही थी। और मेरा जो जैकेट था वो एक्चुअली बारिश में पहनने वाला जैकेट नहीं था, उसमें पूरा पानी अंदर चला गया था, वो अलग से मुझे ठंड लग रहा था। और पता नहीं मैंने ये जैकेट क्यों लिया था यार, मैं, मेरा सेंस ऑफ ह्यूमर तो कहीं चला जाता है, कई बार मैं खुद परेशान हो जाती हूँ। और ये देखो कैसे कैसे मैं ऐसे गिरते पड़ते, बस मैंने अपना मुंह बचा लिया यहाँ पर, वरना मैं तो ऐसी लड़की हूँ कि मुंह फोड़ लेती थी। लेकिन फाइनली मैं यहाँ पर ऊपर चढ़ गई थी, ये। और उसके बाद ये देखो, ये देखो मेरे पति ऐसे ऐसे मुंह से ऐसे फॉग निकाल रहे हो, पूरा ऐसे लग रहा है सिगरेट पी रहे हैं। <laughs> एक्चुअली वहाँ पे इतनी ठंड थी ना कि सबके मुंह से ना ऐसे पूरा फॉग निकल रहा था। ये देखो मैं भी एक्सपेरिमेंट करके देख रही थी, लेकिन मेरे मुंह से आ ही नहीं रहा था यार, पता नहीं क्या है। <laughs> मैं शायद आ, मेरा ब्लड भी ठंडा पड़ गया था, इसलिए मेरे मुंह से भी फॉग आना बंद हो गया था। इतनी ज़्यादा ठंड थी, लेकिन मज़े जो आ रहे थे। ये देखो, और मैं बस नाच रही हूँ, इंजॉय कर रही हूँ, अपने ही धुन में हूँ, मस्त मलंग। फिर हम लोग वहाँ से भी निकले। देन फाइनली इतना ज़्यादा एंजॉय करने के बाद हम सबको लगी थी भूख और हम लोग रिटर्न निकल चुके थे। मैप वैप लगा लिया था और हमारा मैप हमको ना ऐसे बता रहा था कि ऐसे घूमना है, वैसे घूमना है। और फाइनली हम लोग पूना के ऑलमोस्ट पास पहुंच चुके हैं और यहाँ पर हमने रुक के थोड़ा खाना वाना खाया, फिर से चेंज किया एंड देन मस्ती स्टार्ट।
चाळीस किलोमीटर.
नया यार दे देंगे।
लवासा इकडं आहे आता पुढं. फोर व्हीलर एका शिक्षकाकडे होती.
बता दे मुझे तेरी जिंदगी से जाने का। So thank you so much for watching my video. मेरे इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलिएगा। Bye bye.